नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। Singh Rashi की हम बात करने वाले हैं। सिंह यानी कि शेर। Singh Rashi के लोग वैसे तो किसी से मांगते नहीं हैं, हाथ नहीं फैलाते हैं। आपकी फितरत है देने की, क्योंकि सिंह यानी कि शेर, शेर होता है जंगल का राजा और आपकी राशि के स्वामी सूर्य हैं, ग्रहों के राजा। तो मांगने की आदत तो आपकी होती नहीं है, दे देने की आदत होती है। राजा का काम लेना नहीं होता है, देना होता है। राजा का काम मांगना नहीं होता है, जीतना होता है। तो बहुत ही बढ़िया राशि है जिसमें गुस्सा भी है, तेज भी है, पराक्रम भी है। लेकिन आप कितने बड़े राजा क्यों ना हो, भगवान के आगे सर झुकता ही है। हर राजा, हर रानी, हर व्यक्ति किसी के सामने झुके या ना झुके, माता पिता के चरणों में झुकता ही है, भगवान के सामने झुकता ही है, भगवान से कुछ ना कुछ माँगता ही है। हे भगवान, मुझे आशीर्वाद देना कि मैं विजयी हो जाऊँ, मुझे ऐसा आशीर्वाद दो कि मैं हर लड़ाई जीत कर घर वापस आऊँ। तो आपको November के महीने में पाँच जीत के आशीर्वाद मिल रहे हैं, सफलता के आशीर्वाद मिल रहे हैं, संकेत मिल रहे हैं। इन संकेतों में छुपी हुई है आपकी विजय। इन संकेतों पर चलते जाइए और विजय ध्वज लहराते जाइए। शत्रु परास्त होगा, आपके नाम की जय जयकार होगी। तो Singh Rashi वालों के लिए वो सफलता के पाँच शुभ जीत के मौके, वो संकेत क्या है, मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा। ये जानकारी चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित होगी। यकीन मानिए, अगर आपकी तलवार में है धार, आपके दिमाग में है दम, तो ये सफलता के पाँच मौके आपको सफलता दिला देंगे दनादन। रुकेगी नहीं सफलता, सफलता को आप जीत लाएँगे। भगवान का आशीर्वाद है, ऊपर वाले का आशीर्वाद है, आपके अपनों का आशीर्वाद है। पहला शुभ संकेत Singh Rashi वालों को जो November 2022 के महीने में मिलेगा, वो ग्रह होगा बुध। बुध क्या है? वाणी है, दिमाग है। बुध की कृपा एक तारीख से तेरह तारीख तक बरसेगी तृतीय भाव में। उसके बाद चौथे घर में बुध चले जाएँगे तो समझ लीजिए सफलता कदमों में गिर जाएगी। आप सफल बनेंगे, निश्चित बनेंगे, हंड्रेड परसेंट बनेंगे, आपकी इच्छा की पूर्ति होगी।
भगवान पूछेगा, मांग बेटा मांग, तुझे क्या चाहिए? आप कहेंगे मुझे ये चाहिए, मेरी इच्छा ये है। तेरी जायज इच्छा होगी तो तुझे भगवान दे देंगे, इच्छा की पूर्ति भगवान करेंगे, भाग्य का साथ मिलेगा, भाग्य का साथ कर्म के साथ मिलेगा। पहले तलवार उठानी पड़ेगी तब विजय प्राप्त होगी, यानी कर्म करना पड़ेगा, कलम उठानी पड़ेगी, कदम घर से बाहर निकालने होंगे तभी सफल बनेंगे। भाग्य का साथ आपके साथ जुड़ा हुआ है, पिता का सम्मान बढ़ेगा, पिता का आशीर्वाद आपको विजय दिलाएगा, पिता के आशीर्वाद से तरक्की के रास्ते और आसान होते चले जाएंगे। तरक्की कब मिल जाएगी पता ही नहीं चलेगा। किसी की बढ़िया सलाह आपकी किस्मत बदल देगी, आपकी वक्त बदल देगी, तो सलाह पर अमल करिएगा। बड़े-बड़े लोगों से बातचीत होगी, तनाव मुक्त होंगे, बेहतर सोच के साथ आगे बढ़ेंगे। आप अपने लिए नया वाहन ले सकते हैं, आप आगे बढ़ेंगे, आप अपने लिए नया वाहन, नया घर, नई प्रॉपर्टी ले सकते हैं, पुराने घर को बेचकर नई प्रॉपर्टी बना सकते हैं। अद्भुत वक्त होगा, व्यापार में बड़ी तरक्की। बुध जब तृतीय भाव में जाएंगे तो आपको मजबूत बना देंगे, आपके भाग्य को मजबूत बना देंगे। चौथे घर में जब होंगे तो आपके कर्म क्षेत्र में बाहर आ जाएगी, आपकी नौकरी व्यापार में सफलता की झड़ियां लग जाएंगी, सफलता की जगमगाहट दौड़ जाएगी, आपके दोनों हाथों में लड्डू होगा, दिलकश इंसान होंगे, हवाओं में सफलता घुल जाएगी, आप हवाओं का रुख मोड़ देंगे अपनी तरफ, सफलता आपकी गुलाम बन जाएगी। जो कल नहीं था वो आज आपके पास होगा, भाग्य का निर्माण होगा, पैसा, प्यार, रिश्ता, शिक्षा, घर, परिवार, सब कुछ आपके पास बुध दे देंगे, मजबूत बनाएंगे आपको। दूसरा शुभ संकेत प्राप्त होगा शुक्रदेव की कृपा से। नवंबर में शुक्रदेव आपको लग्जरी से भर देंगे, यानी कि वासना, विलासिता, लग्जरी आपके आसपास होगी। शुक्र तीसरे भाव में होंगे, उसके बाद चौथे भाव में होंगे। भाग्य भाव पर, कर्म भाव पर दृष्टि डालेंगे, आप बातों से दिल जीत लेंगे, लड़ाइयाँ तलवार से नहीं जुबान से आप जीत लेंगे। दो लोगों को, जो दो लोग लड़ रहे होंगे उनको आपस में मिला देंगे। दो दिलों के बीच में जो दरार थी उसको आप अपनी जुबान से भर देंगे। कोई प्यार करना आपसे सीखे, दो दिलों को जोड़ना कोई आपसे सीखे, यात्रा से लाभ होगा, भाग्य का साथ आपको मिलेगा, भाग्य में लाभ का शब्द जुड़ जाएगा। जहां आप होंगे वहां पर खुशहाली होगी, सफलता होगी, शत्रु भी मित्र बन जाएगा, धन का बढ़िया निवेश करेंगे, पैसे से पैसा बनाएंगे, बढ़िया वेतन बढ़ेगा, बढ़िया नौकरी चलेगी, नौकरी की तलाश पूरी होगी, पुरानी नौकरी की समस्याएं समाप्त होगी, आपकी सलाह से लोगों के काम बनेंगे, लोगों की सलाह मानकर आपके काम बनेंगे, आपकी पुरानी नौकरी बदलने का वक्त आ गया है, नौकरी छोड़कर व्यापार करने का वक्त आ गया है। फैसले थोड़े से सोच समझ कर लीजिएगा। धन कमाने का वक्त आ गया है, आशीर्वाद पाने का वक्त आ गया है, प्यार की बहार प्राप्त करने का वक्त आ गया है। कला के पुजारी होंगे, मीडिया सोशल मीडिया में छाए रहेंगे, सीनियर हो या जूनियर हो आपके साथ होंगे। आपको अपनों का भी साथ मिलेगा, आपको परायों का भी साथ मिलेगा, आपको अपनों का भी साथ मिलेगा, आपको शत्रु का भी साथ मिलेगा। जो लोग आपको नापसंद करते थे वो भी अब आपको पसंद करेंगे। आपकी जमकर तारीफ होगी, प्रेम विवाह के योग बनेंगे, विपरीत लिंग के प्रति प्यार और आकर्षण बढ़ेगा, भौतिक सुख साधन बढ़ेंगे, घर वाहन का सुख मिलेगा, सुख सुविधाओं के शौकीन होंगे, परिवार के साथ वक्त बिताएंगे, अपनों के साथ दिल मिलेंगे। नया व्यापार, नई नौकरी की शुरुआत होगी, माँ की सेहत बढ़िया होगी, परिवार में रिश्ते बेहतर होंगे, परिवार के लोग अमीर बनेंगे, आप लग्जरी का मजा लेंगे, सुख का मजा लेंगे, सुखों को भोगेंगे, मस्ती में मौज में वक्त बीतेगा। सेहत पर ध्यान दीजिएगा, परिवार वालों के साथ मौज लूटेंगे। सफलता, सफलता और सिर्फ सफलता। तीसरा, तीसरा संकेत, तीसरा शुभ संकेत प्राप्त होगा शनिदेव की कृपा से। शनिदेव के कारण शनिदेव मार्गी होकर छठे भाव में बैठेंगे। कोर्ट कचहरी, लड़ाई झगड़े, वाद विवाद, रोग से मुक्ति मिल गई। शत्रु क्या बिगाड़ेगा आपका, शत्रु तो खुद नंगे पैर भाग जाएगा। परीक्षा प्रतियोगिता में सफलता मिलेगी, लड़ाई झगड़ों में विजयी रहेंगे, कोर्ट कचहरी में विजयी रहेंगे। सभी प्रकार की चुनौतियों का छाती चौड़ी करके आप सामना करेंगे। छप्पन इंच का सीना होगा आपका। शत्रु का विनाश करेंगे। छोटे भाई बहन का समर्थन प्राप्त होगा। कामकाज में बढ़ोतरी होगी। मजाक नहीं करेंगे, सीरियस होकर काम करेंगे। ज्योतिष और आयुर्वेद के जानकार होंगे। छोटी मोटी बाधाएं आएंगी, ऐसे फूंक मारकर उसको उड़ा देंगे, सफलता प्राप्त कर लेंगे। अगला चौथा शुभ संकेत प्राप्त होगा मंगल देव। मंगल वैसे वक्री अवस्था में है, परिवार में भाई बहन से छोटी मोटी तू तू मैं मैं हो सकती है, लेकिन साथ भी मिलेगा। इच्छा अनुसार काम बनेंगे, नौकरी में तरक्की होगी। धीमी गति अब तेज गति में बदल जाएगी। व्यापार बढ़िया चलेगा, आमदनी बढ़ेगी, विवादों में विजय प्राप्त होगी। जीवन में ऊर्जा जुड़ जाएगी, तेजी से आप आगे बढ़ेंगे, प्रॉपर्टी बना पाएंगे, वेतन बढ़िया होगा, शत्रु पीछे हटेगा, तेज गति से आप आगे बढ़ेंगे, वर्तमान और भविष्य दोनों को मजबूत करेंगे, चेहरे पर लाली छाई रहेगी, दोस्ती यारी काम आएगी, खुले विचारों के होंगे, पैसा दोनों हाथों से कमाएंगे, बचाने में दिक्कत हो सकती है, तोल मोल कर बोलिएगा, गुस्से से बचिएगा, पद प्रतिष्ठा का नाजायज फायदा मत उठाइएगा और वाहन वगैरह ठीक से चलाइएगा, ये ध्यान भी रखना होगा। अगला संकेत जो है वो बताऊं उससे पहले ये कहूंगा कि दोस्त यारी पे आंख बंद, आंख बंद करके विश्वास मत कीजिएगा। पांचवा शुभ संकेत देवगुरु बृहस्पति देंगे। देवगुरु बृहस्पति आठवें घर में मार्गी होंगे। आठवें घर में बहुत अच्छे परिणाम तो देवगुरु बृहस्पति नहीं देते हैं, लेकिन देवगुरु बृहस्पति कहते हैं कि मैं तुम्हें फिर भी बढ़िया दूंगा, क्योंकि सूर्य से मेरी मित्रता है, कुछ बात तुम मेरी मानो, बाकी मैं तुम्हारी मान लूंगा। तो चार पांच बातें अगर आपने मान ली तो देवगुरु बृहस्पति की तरफ से भी आशीर्वाद की लॉटरी निकल जाएगी। पहली बात है सोना पहने। अगर आपके पास सोने की चैन है तो गले में पहन लें, अंगूठी है तो पहन लें, कड़ा है तो पहन लें, नहीं है तो पीले रंग का धागा गले में डाल लें, इससे भी कल्याण हो जाएगा। मुसीबत के वक्त इंसान से मदद मत मांगिएगा, भगवान के मंदिर जाकर ईश्वर से मदद मांगिएगा, मदद मिल जाएगी। बिना सोचे समझे कोई काम मत करिएगा, जीवन साथी से लड़ाई मत करिएगा और पैसा यारी दोस्ती में मत फंसाइएगा और अपने राज किसी को मत बताइएगा। ये चार पांच बातें अगर आपने ध्यान रख ली या माथे पर केसर का टीका लगा लीजिएगा, कुल पुरोहित का आशीर्वाद ले लीजिएगा, ये चार पांच बातें अगर आपने मान ली तो बृहस्पति देव आठवें घर में बैठकर आपको आशीर्वाद देंगे। बस इतना आपको करना है। इसको उपाय समझिए, प्रिकॉशन समझिए, जो समझना है सो समझिए। धार्मिक बनिए, धर्म के विरुद्ध मत जाइए। मुसीबत के वक्त इंसान नहीं भगवान के पास जाइए। और इसका उल्टा करेंगे तो परेशानी में फंस जाएंगे। और भोजन उतना करिए जितनी रिक्वायरमेंट है, बस। ज्यादा लालच खाने का पेट में गड़बड़ी पैदा कर सकता है। ये सफलता के पांच शुभ संकेत आपको सफलता की ऊंचाइयों पर, सफलता की चोटी पर बिठा देंगे। Singh राशि वालों का जीवन बदल जाएगा। अगर आप में है दम तो ये दुनिया का मैदान खुला है, जितनी सफलता चाहिए नवंबर में लूट कर ले जाइए। अगर आपकी जन्म कुंडली में ग्रह सितारे अच्छे हैं तो आपके लिए सब अच्छा है। मैं कहता हूं कि आप तो राजा हैं, अगर राजा युद्ध में तलवार लेकर ना जाए तो क्या जंग जीत सकता है? नहीं जीत सकता। एग्जाम देने गए, परीक्षा देने गए, कलम नहीं ले गए तो क्या खाक लिखेंगे?
उसी प्रकार जन्म कुंडली में बैठे हुए जो ग्रह हैं, जब तक ये मजबूत नहीं होंगे तब तक आप अच्छे परिणाम कैसे पा सकते हैं। एक कढ़ाई लीजिए या एक तवा लीजिए। आज एक काम करिएगा, आप सारे लोग जितने लोग मुझे देख रहे हैं, एक काम करिएगा, अपने किचन में जाइएगा, एक कढ़ाई या एक तवा लीजिएगा, उसके अंदर सब्जी डाल दीजिएगा, दो आलू डाल दीजिएगा, तवे के ऊपर एक रोटी बेल के डाल दीजिएगा, लेकिन गैस मत जलाइएगा। तो क्या वो सब्जी पक जाएगी? क्या वो आलू पक जाएंगे? क्या वो रोटी पक जाएगी? सारी जिंदगी खड़े रहिए, ना आलू गलेगा ना रोटी पकेगी। जब तक माचिस से या लाइटर से गैस नहीं जलाएंगे, जब तक कढ़ाई गर्म नहीं होगी, जब तक तवा गर्म नहीं होगा, रोटी नहीं पकेगी। ऐसे ही जब आपके ग्रह एक्टिव नहीं होंगे, गर्म नहीं होंगे, तब तक आपको रिजल्ट नहीं मिलेगा। ठंडे और मरे हुए ग्रहों से जिंदगी नहीं जीती जा सकती। इस बात का ध्यान रख लीजिएगा। अगर अब भी आपको समझ में नहीं आया तो फिर मुझे नहीं पता कौन समझाएगा आपको। रोटी खानी है तो गैस जलानी है। गैस जलाने का मतलब है उपाय। तवा गर्म करने के लिए गैस जलाना एक उपाय है, एक जुगाड़ है, एक रेमेडी है। आपके पास आटा भी है, आपके पास तवा भी है, आपके पास गैस भी है, आपके पास सब कुछ है, चम्मच भी है, कटोरी भी है, लेकिन अगर आग की वो चिंगारी नहीं है तो सब धरा का धरा रह जाएगा। तो वैसे ही अगर आपकी जन्म कुंडली में आपके सितारे गर्म नहीं हैं, उनमें जान नहीं है, तो सब धरा का धरा रह जाएगा। हाँ, अगर आपको कच्चे आलू खाकर, कच्ची रोटी आटा खाकर पेट भरना है तो भर लीजिए, फिर तो कुछ कहना ही नहीं है उसके आगे, तो मेरे पास भी शब्द नहीं है। अब कुछ लोग कहेंगे हमें तो भैया ना कच्चे आलू खाने हैं, ना हमें रोटी खानी, हम तो पानी पीकर अपना पेट भर लेंगे। तो पानी पीकर ही तो जिंदगी जी रहे हैं, तभी तो जो थोड़ा थोड़ा मिल रहा है। पूरा स्वाद लेना है तो जन्म कुंडली में बैठे हुए ग्रहों को मजबूत बनाना पड़ेगा और गाड़ी को आगे बढ़ाना पड़ेगा। आप चाहते हैं कि आपके ग्रह जो शांत हैं, जो मरे हुए हैं, जिनमें दम नहीं है, उनमें जान पैदा की जाए, तो दिए गए नंबरों पर आप संपर्क कर सकते हैं। हम ज्योतिष की चिंगारी से उनको जलाएंगे और आपके जीवन में उजियारा लाएंगे। नमस्कार।